IPL के इस सीजन में Chennai Super Kings के साथ सब कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा कि IPL 2010 में हुआ था। 10 साल बाद माही की टीम एक बार फिर से उसी करिश्मे को दोहराने की राह पर है। शुरुआती 7 मैचों में से 5 मुकाबले गंवाने के बाद CSK वापसी करती नजर आ रही है। मंगलवार को चेन्नई ने करो या मरो के मुकाबले में हैदराबाद को 20 रन से हराया और टूर्नामेंट में अपनी उम्मीदें बरकरार रखी। अब वो 6 अंकों के साथ अंक तालिका में छठे पायदान पर आ गए हैं। मैच के बाद जब Dhoni से इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने साफ कर दिया कि उन्हें अंक तालिका की फिक्र नहीं है और इसको वो तवज्जो बिल्कुल नहीं देते। कप्तान Dhoni ने इस मैच में मिली जीत के बाद कहा कि ये मुकाबला शानदार रहा और आखिर में 2 अंक ही मायने रखते हैं। Dhoni ने अंक तालिका के बारे में बात करते हुए कहा कि जब आप मैच जीतते हैं तो अंक तालिका खुद ही ठीक हो जाएगी। अंक तालिका को देखने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम फिर देखेंगे कि हम किसमें सुधार कर सकते हैं। जरूरी ये है कि किसी भी चीज़ को छुपाओ नहीं, क्योंकि आपने मैच जीता है। माही ने आगे बात करते हुए कहा कि मैं आमतौर पर पहले 6 ओवर के हिसाब से स्कोर का आकलन करता हूं। काफ़ी कुछ तेज गेंदबाजों पर निर्भर था। हमें रणनीति के तहत प्रदर्शन करने की ज़रूरत थी और टीम ने कुछ वैसा ही किया। गौरतलब है, Chennai Super Kings ने मैच में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 6 विकेट पर 167 रन बनाए थे। जवाब में उतरी हैदराबाद की टीम पूरी तरह से लड़खड़ाती दिखी, जिसका पूरा श्रेय चेन्नई के गेंदबाजों को गया। Dhoni के गेंदबाजों ने हैदराबाद को 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 147 रन ही बनाने दिए। क्या चेन्नई साल 2010 का इतिहास दोहराकर इस बार प्लेऑफ में जगह बना पाएगी? कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। साथ ही देश दुनिया और आईपीएल की हर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें TV9 Bharatvarsh.